आज हम जिस विशे पर बात करेंगे वो है इर्शा जी हाँ, किसी की सफलता या सुख देखकर पहला भाव क्या जागता है हमारे हिदे में किसी पुरुष को सुन्दर पतनी या किसी स्त्री को सुन्दर पती प्राप्त होते हैं बड़ा वाहन या कोई सम्मान प्राप्त होता है तब हम अवश्य आनन तो प्रकट करते हैं किन्तु क्या रदे नहीं कहता ये सुख या सफलता अत्वा ये वस्तु दूसरे को नहीं मिलती तो हमें सुख होता उस सुख या सफलता पाने के लिए हमने कभी प्रैत्न भी नहीं किया उस वस्तु की इक्छा तो दूर हमने उस वस्तु का स्वप्न भी नहीं देखा फिर भी मन इर्शा से भर जाता है हम दूसरों का दुख देखकर आनंदित होते हैं और दूसरों का सुख देखकर दुखी हो जाते हैं हम अपना सुख भोगना छोड़ इर्शा के कारण वियर्थी दुख माथे पर उठा लेते हैं तो ये इर्शा क्या है जो बिना कारण हमारे सुख का भोजन कर जाती है। इतना तो हम जान गए कि इर्शा रिदे का गुप्त भाव है। हम लाग समझते हों कि इर्शा उचित नहीं फिर भी इर्शा जाग जाती है। उसको अंकुष में रखना भी असंभव सा है क्योंकि निरंतर रिदे में रहती नहीं। इर्शा से छूटने का केवल एक मार्ग है कि इर्शा की जड़ से हम परचित हो जाएं। इस रोक के लिए समझदारी से उत्तम कोई ओशिदी नहीं। तो इर्शा क्या है? कहां से जन्म लेती है? क्या आपने कभी इस पर विचार किया है? हमने आपसे पूछा था कि इर्शा क्या है? कहां से जन्म लेती है? जब किसी को कोई सुख, कोई सफलता या कोई वस्तु प्राप्थ हो जाती है तो वास्तव में उसका जीवन बदलता है समाज में उसका स्तर उपर उड़ता है वस्तु छोटी सी ही क्यों न हो कम से कम लोग उसका अभिनंदन अवश्य करते हैं कुछ समय के लिए वो निकट के समाज, परिवार या मित्रों की मनली का केंद्र बनता दिखाई देता है और ठीक उसी समय समाज मनली या परिवार की दृष्टी हम पर नहीं रहती दुख का कारण यही है कि हमारा महत्व हमें कम होता दिखाई देता है क्या ये सत्य नहीं ? हम बाग कर रहे थे कि जब दूसरे वेक्टी को कुछ प्राप्त होता है तो हमारा समाज हमारी मंडली या हमारा परिवार हमारी तरफ देखना बंद कर कुछ समय के लिए दूसरे वेक्टी की ओर देखने लगता है यहीं से इर्शा का भाव हमारे हृदय में जाकता है हमारे मन में सदा ही ऐसी इक्षा क्यों रहती है कि सब हमें ही देखें कि अपने समाज के केंदर में हम सदा बने रहें समाज के केंदर में बने रहने से प्राप्त क्या होता है विचार कीजिए जब तक समाज के केंदर में हम है हमें प्रतीत होता है कि हम महत्व पूर्ण है हमारा जीवन व्यर्थ नहीं निकट के लोगों के लिए सार्थक हैं हम वास्तव में हमारी सार्थक्ता हमारा महत्व हम सदा ही दूसरों की दृष्टी से नापते हैं किन्तु समाज की दृष्टी में तो परिवर्थन होना ही है। समाज, हमारी ओर देखे, वो समाज का उपकार है। हमारा अधिकार नहीं है। हमारी सार्थक्ता का प्रमान, जब स्वैम हमारे अपने रिदे से प्राप्थ होने लगे। हम अपने जीवन से रस उठाने लगे, अर्थाद जब हमारा हृदे आत्म विश्वास से भर जाए, तो इर्शा का भाग अपने आप चला जाता है। इर्शा वास्तव में कुछ भी नहीं, बस हृदे में आत्म विश्वास के ना होने का प्रमान भर है।